जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज के क्लास में सीखेंगे टैली में data entry करना। Data entry with 18 percent G करके हम आज excel में एक रिपोर्ट बनाएँगे। सबसे पहले हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं स्टॉक, उसके बाद हम टाइप करेंगे क्यू टी वाई यानी क्वांटिटी, फिर टाइप करेंगे हम यहाँ पे रेट और अमाउंट। अब हमें क्या करना है कि 18 परसेंट जी एस टी लगाना है, तो यहाँ पे हम जीएसटी के लिए सीजीएसटी और एसजीएसटी लगाएंगे। तो हम यहाँ पे लगाएंगे सीजीएसटी और फिर लगाएंगे हम एसजीएसटी। उसके बाद यहाँ पे हम नेट अमाउंट लगाएंगे, तो नेट अमाउंट यहाँ पे लिख लेते हैं हम। अब यहाँ पे हम थोड़ा सा इस कॉलम को बड़ा कर लेते हैं, यहाँ पे भी थोड़ी सी कॉलम को बड़ा कर लेते हैं। और ये मेरा डिज़ाइन हो चुका है, इसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं डाटा को, और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से सेंटर और यहाँ से मिडिल कर लेते हैं ताकि आपका रिपोर्ट देखने में अच्छा लगे। अब यहाँ पे हम कुछ सामान का नाम लिखेंगे, जैसे for example Rin, Dove, Lux, Dettol और मार्गो। कुछ शॉप्स के नाम लिखे हम यहाँ पे। नंबर ऑफ़ क्वांटिटी लिखेंगे कि कितना क्वांटिटी हम परचेज कर रहे हैं, तो हम अपने मन से यहाँ पे क्वांटिटी को टाइप कर लेंगे। अब हम यहाँ पे रेट टाइप करेंगे कि पर का रेट कितना है, तो हम यहाँ पे रेट को टाइप कर लेते हैं। रेट टाइप करने के बाद हमें अमाउंट निकालना है, तो अमाउंट निकालने के लिए हम गुना करेंगे बी टू में और सी टू में। क्यों? क्योंकि बी नंबर कॉलम में या टू नंबर रो में है, तो यहाँ हम टाइप करेंगे इक्वल टू बी टू, गुना का सिंबल देंगे, और यहाँ पे सी नंबर कॉलम और टू नंबर रो में है तो यहाँ पे टाइप करेंगे सी टू, इंटर करेंगे तो ऑटोमेटिक अमाउंट आ जाएगा। अब यहाँ पे कर्सर रखेंगे और यहाँ पे जब प्लस का सिंबल ऐसा बनेगा तो लेफ्ट क्लिक करके और नीचे की तरफ ड्रैग कर लेंगे तो सारे का अमाउंट ऑटोमेटिक आ जाएंगे। अब आपको सी जी एस टी निकालना है, तो यहाँ पे टाइप करेंगे इक्वल टू, ये डी टू का निकालना है, तो डी नंबर कॉलम में है और टू नंबर रो में है, तो हम लिखेंगे डी टू का नाइन परसेंट, नौ और परसेंट का सिंबल देंगे, इंटर करेंगे तो यहाँ पे सी जी एस टी निकल करके आ जाएगा। हम यहाँ पे कर्सर रखेंगे, नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो सारे अमाउंट ऑटोमेटिक निकल करके आ जाएंगे। अब हमें एस जी एस टी निकालना है तो टाइप करेंगे इक्वल टू डी टू का नाइन परसेंट, फिर इंटर करेंगे तो यहाँ पे भी मुझे एस जी एस टी निकल करके मिल जाएगा। अब यहाँ से हम नीचे की तरफ ड्रैग कर लेंगे तो टोटल यहाँ पे सबका अमाउंट अपना अपना आ जाएगा। अब सारे का जीएसटी निकल चुका है, नेट अमाउंट, अमाउंट यहाँ पे है, सीजीएसटी एसजीएसटी यहाँ पे है, तो नेट अमाउंट मुझे निकालना है, तो हम तीनों अमाउंट को ऐड कर लेंगे। ऐड करने के लिए टाइप करेंगे equal to S U M sum, bracket को ओपन करेंगे। ब्रैकेट ओपन करने के बाद हम तीनों डाटा को सेलेक्ट करेंगे या फिर लिखेंगे इक्वल टू डी टू से ले करके और कहाँ तक, तो डी टू से लेकर के हमें जोड़ना है एफ टू तक, तो यहाँ पे टाइप करेंगे एफ टू। इस तरह से आपको लिखना है या फिर सिलेक्शन कर लेना है, ब्रैकेट को क्लोज करके और इंटर कर देना है, तो ये आपको नेट अमाउंट यहाँ पे निकल करके मिल जाएगा।
उसके बाद कर्सर हम यहाँ रखेंगे, नीचे की तरफ ड्रैग कर लेंगे तो टोटल सबका अमाउंट यहाँ पे आ जाएगा। तो इस तरह ये रिपोर्ट बन जाएगा। अब इसे अगर आपको टेबल में कन्वर्ट करना है तो इस डाटा को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद आप टेबल में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ से फॉर्मेट एज टेबल का इस्तेमाल कर लेंगे। यहाँ पे जो टेबल आपको पसंद आए क्लिक करके ओके बटन पे क्लिक करेंगे तो ये डाटा टेबल में कन्वर्ट हो जाएगा। अब इसमें रो वगैरह लगाना चाहते हैं आप, इसे बॉर्डर से घेरना चाहते हैं तो इस तरह से बॉर्डरिंग भी कर सकते हैं ताकि आपका डाटा देखने में अच्छा सा दिखे। तो इस तरह से आप इसे बॉर्डरिंग भी कर सकते हैं, तो आपका कुछ रिपोर्ट इस तरह से दिखाई देने लगेगा। दोस्तों इस तरह से data entry करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो घर बैठे कंप्यूटर सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।